हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं कच्चे केले की बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए हम आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आज हम बनाएंगे केले की सब्ज़ी। तो केले की सब्ज़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें केले को धो के और उसका छिलका उतार के हमें इस तरह से काट लेना है केले को। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं काटेंगे केले को, थोड़ा सा पतला ही रखना है हमें। और सबसे पहले अब हम करेंगे केले को फ्राई। तो चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। केले को फ्राई करने के लिए गैस पर रखी हुई एक पैन और पैन में हम डाल देंगे तेल और तेल को हमें अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसके बाद हम केले को इसमें डाल देंगे। अब हमें केले को अच्छे से फ्राई कर लेना है। जब तक कि केले ऊपर से हल्के हल्के से क्रिस्पी ना हो जाए तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। और केला में अच्छा सा कलर आ जाए उसके लिए हम यहाँ पे डाल देंगे थोड़ा सा काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कि केले में बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगा। और बस काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने के बाद हम फिर से केले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। आप चाहें तो इस टाइम पे थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं ताकि केले जल्दी से पक जाएं। और बस इसी तरह से हमें लगातार चलाते हुए केले को फ्राई कर लेना है। और ये देखिए केले हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो चलिए अब हम केले को निकाल लेते हैं। तो इसे निकालते टाइम गैस का फ्लेम हमें लो कर देना है या फिर बंद कर लें, उसके बाद निकालें। और इसे निकालने के बाद अब हम बना लेंगे ग्रेवी। तो ग्रेवी बनाने के लिए मैं सेम पैन में थोड़ा सा और तेल डाल दी हूँ क्योंकि तेल थोड़ा सा कम हो गया था। और उसके बाद हमें इसमें डाल देना है जीरा और यहाँ पे अब हम डाल देंगे चॉप किया हुआ प्याज। और अब हमें प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेना है। प्याज को भूनते हुए करीब दो से तीन मिनट हो गए हैं। उसके बाद अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट। और अब हम अदरक लहसुन को भी प्याज के साथ थोड़ी देर के लिए भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन भी अच्छे से भून जाए। और ये देखिए प्याज और अदरक लहसुन भी अच्छे से भून गए हैं। तो चलिए अब हम डाल देते हैं इसमें मसाले। इससे ज़्यादा अब हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। तो मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच भर के मैं यहाँ पे डाल रही हूँ धनिया पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर और अब हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर। तो मिर्च आप अपने हिसाब से थोड़ा सा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डाल देंगे एक चम्मच भर के काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है ग्रेवी में।
और अब हमें मसाले को भी अच्छे से भून लेना है। आप चाहें तो यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं ताकि मसाले अच्छे से भून जाए, या फिर मसाले को पहले ही एक प्लेट में या कटोरी में निकाल लें और उसमें पानी डाल के उसे घोल लें, उसके बाद पैन में डालें। और मसाले जैसे ही भून जाए उसके बाद मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ टमाटर। और अब हमें फिर से टमाटर को प्याज के साथ अच्छे से भून लेना है। और टमाटर डालने के बाद मैं यहाँ पे कटोरी को धो के थोड़ा सा पानी डाल दे रही हूँ ताकि अच्छे से मसाले भून भी जाए और प्याज टमाटर अच्छे से पक जाए। तो बस एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम डाल देंगे इसमें नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। अगर आप केले में पहले भी नमक डाल दिए हों तो ग्रेवी में डालते टाइम थोड़ा सा ध्यान रखें ताकि नमक ज़्यादा ना हो। और बस अब हम इसे लो फ्लेम पे ढक के अच्छे से भूनने के लिए रख देंगे। मसाले को ढक के भूनते टाइम गैस का फ्लेम लो रखें, नहीं तो मसाले जल सकते हैं। और इसे लो फ्लेम पे हम पकने देंगे। इसे जब हम ढक के मसाले को भूनते हैं तो उसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। और प्याज हम चॉप करके डाले थे वो भी अच्छे से गल जाएँगे, तो ग्रेवी हमारी बहुत अच्छी बनती है उससे। और ये देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो अब मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दही, जिससे और भी अच्छा सा टेस्ट आएगा। तो दही डालते टाइम हमेशा गैस का फ्लेम लो रखें या फिर बंद करके डालें। और हमें दही यहाँ पे ज़्यादा खट्टी वाली दही यूज़ नहीं करना है, मीठी दही का ही इस्तेमाल करेंगे। अगर आप खट्टी दही डाल देंगे तो फिर ग्रेवी खट्टी हो जाएगी, तो खाने में मज़ा नहीं आएगा, इसलिए मीठी दही का इस्तेमाल करें। या फिर अगर दही खट्टी हो गई हो तो आप दो जम, दो चम्मच के जगह पे एक चम्मच ही डालें। और अब हमें दही को भी अच्छे से भून लेना है मसाले के साथ। और ये देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो चलिए अब हम डाल देते हैं इसमें पानी। तो पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, आपको जितना ग्रेवी रखना हो आप उस हिसाब से पानी डालें। तो मैं यहाँ पे करीब एक से डेढ़ गिलास जितना पानी डाली थी। अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी बनाना हो तो आप थोड़ा सा पानी ज़्यादा रखें। मैं यहाँ पे बहुत ग्रेवी नहीं बनाई थी, ड्राई वाली सब्ज़ी बनाई हूँ तो बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रखी हूँ। और बस हमें पानी डालने के बाद उसमें ढक के और एक उबाल आने तक पका लेना है। और जैसे ही ग्रेवी में उबाल आ जाए उसके बाद हम इसमें डाल देंगे गरम मसाला। और गरम मसाला डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे केले को, जो हम पहले फ्राई करके रखे थे। और केले डालने के बाद अब हम इसे ढक के थोड़ी देर के लिए और पका लेंगे। लास्ट में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच घर की फ्रेश मलाई, जिससे हमारे सब्जी में और ग्रेवी में बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। तो अगर आपके पास मलाई हो तो आप ज़रूर डालें। और बस मलाई डालने के बाद हम इसे ढक के थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। वैसे तो हमें केले को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है क्योंकि हम केले को पहले ही फ्राई कर लिए थे। तो बस हमें इतना पकाना है ताकि केले में भी अच्छा सा मसाले का टेस्ट आ जाए। तो बस हम इसे ढक के पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे।
और ये देखिए, केले को ग्रेवी में पकते हुए करीब चार से पाँच मिनट हो गए हैं और केले अच्छे से भी पक गए हैं और अच्छे से मसाले के साथ मिक्स भी हो गए हैं। ये देखिए कितनी टेस्टी दिख रही है हमारी सब्ज़ी। तो चलिए अब हम कर देते हैं गैस को बंद। और गैस को बंद करने के बाद अब हम इसमें ऊपर से डाल देंगे बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती, जिसके बिना किसी भी सब्ज़ी का टेस्ट अधूरा रहता है। अगर लास्ट में आप धनिया पत्ती डाल दें तो सारी सब्जियों का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा हो जाता है, इसलिए मैं यहाँ पे धनिया पत्ती डाल दी हूँ। और धनिया पत्ती डालने के बाद अब हम इसे ढक के थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसे सर्व करेंगे। आप लोग देख सकते हैं कितना यमी दिख रहा है हमारा सब्ज़ी और खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी था। और अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे, उसे सर्व करेंगे। और आप लोग को कच्चे केले की सब्ज़ी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलेंगे एक अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।